हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव आपका अपने YouTube channel pregnancy tips and advice पर स्वागत करती हूँ। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि ओव्यूलेशन के टाइम पर आपको रिलेशन मेंटेन करना चाहिए और leg up the wall position ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। तो मुझसे कई लोगों ने कुछ सवाल पूछे कि वो बहुत समय से leg up the wall position try कर रहे हैं, फिर भी pregnancy कंसीव नहीं हो पा रही है। और कुछ लोगों ने मुझसे ये पूछा कि ये कैसे करते हैं। कई सवाल ये भी आए कि इसे करने में उनको काफ़ी तकलीफ होती है या फिर दर्द होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको leg up the wall position कैसे करनी है और इसका सही तरीका क्या है। तो आप मेरा ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें, वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें, ऐसा ना हो कि कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस हो जाए। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको leg up the wall position क्यों करनी चाहिए। रिलेशन के बाद बहुत सारे केसेस में सीमन वाटर के साथ स्पर्म भी बाहर आ जाते हैं, जिसकी वजह से आपका एग फर्टाइल नहीं हो पाता। तो leg up the wall position की मदद से आप सारा सीमन अपने प्राइवेट पार्ट के अंदर रखती हैं, जिससे कि आपको pregnancy कंसीव करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको leg up the wall position कैसे करनी है, कब करनी है और किसे करनी है। तो सबसे पहली बात तो कि leg up the wall position महिलाओं को करनी होती है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट पर कि leg up the wall position कैसे करनी है। तो रिलेशन बनाने से पहले आप अपने कमर के नीचे एक तकिया रख लें। उसके बाद जैसे ही आपका रिलेशन खत्म होता है, यानी कि जैसे ही स्पर्म निकलता है, उसके बाद आप अपनी टांगों को छत की तरफ सीधा करके लेट जाएं। हो सकता है कि आपके पैर पूरी तरह से सीधे ना हो, लेकिन आपके पैर ऊपर की तरफ होने चाहिए ताकि स्पर्म अंदर जा सके। और ये पोजीशन आपको लगभग पाँच मिनट तक होल्ड करके रखनी है। इसके बाद आपके पैरों में दर्द होने लगेगा, तो ऐसे में आप अपने पैरों को घुटनों से मोड़ें, थोड़ा आरामदायक पोजीशन में आ जाए, लेकिन पूरी तरह सीधी ना हो, जैसा कि मैंने फोटो में दिखाया है। और ये पोजीशन लगभग आपको 10 मिनट और होल्ड करके रखनी है। इसके बाद अगर आपको इसमें भी दर्द होने लगे तो किसी चीज़ की मदद से आप अपने पैरों को सपोर्ट दे दें, लेकिन अगले और 10 मिनट आपको यही पोजीशन होल्ड करके रखनी है। मतलब कि leg up the wall position आपको कम से कम 25 मिनट तक होल्ड करनी होती है। इसके अलावा जब आप pregnancy प्लान करना शुरू करते हैं तभी से आप फॉलिक एसिड की गोलियां ले सकते हैं। इसके लिए आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं आ कि आप कौन सी फॉलिक एसिड की गोलियां लेंगे और कैसे लें, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में फॉलिक एसिड की कमी की वजह से भी आप pregnancy कंसीव नहीं कर पाती हैं।
Leg up the wall position को यूज़ करने से आपका रिलेशन के बाद सब कुछ बाहर नहीं आएगा और आपको pregnancy कंसीव हो जाएगी। फिर भी यदि अगर रिलेशन के बाद सब कुछ बाहर निकल रहा हो तो चिंता ना करें, क्योंकि ये सीमन का वाटर होगा ना कि स्पर्म। आपकी pregnancy कंफर्म होने के चांसेस भी बहुत बढ़ जाएंगे। मैंने पहले ही एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने बताया है कि अगर मेल का सीमन बहुत पतला है तो उनको क्या करना चाहिए, जिसका लिंक ऊपर I card में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप चाहें तो मेरा वो वीडियो भी देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली अपकमिंग वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई कर सकूं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।